Good morning dear students. Once again I'm here with the second part of the topic essay. आज के इस वीडियो में हम सेकंड पार्ट डिस्कस करेंगे बच्चों एसे का। फर्स्ट पार्ट मैं आशा करती हूँ सभी ने फर्स्ट पार्ट देखा है और इस सेकंड पार्ट में भी हम कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स ही डिस्कस करने वाले हैं which is going to help you, जो आपको रियली वेरी बहुत ज़्यादा ही हेल्प करेगा आपको एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं हमारे एसे पार्ट टू को। तो यहाँ पे दिख रहा है आपको बच्चों, जैसे कि आप ऐसे जानते हो ये क्या है, एक शॉर्ट पीस ऑफ राइटिंग है, ठीक है। तो बहुत सारे जो ऐसे होते हैं वो ऑथर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से लिखे जाते हैं। जैसे मैं लिख रही हूँ तो मेरे अकॉर्डिंग क्या उसका पॉइंट ऑफ व्यू है, मैं क्या सोचती हूँ, ठीक है, इसके पॉइंट ऑफ व्यू से हम लिखते हैं एसेस को। तो वैसे ही कुछ टाइप्स के हमारे एसेज होते हैं, वो आपको जानना चाहिए। जैसे फर्स्ट है, यहाँ पे लिख रखा है मैंने परसुएसिव आर्ग्यूमेंटेटिव एसे, ठीक है। ये क्या होता है परसुएसिव आर्ग्यूमेंटेटिव एसे क्या होता है? तो ऐसा एसे होता है जिसमें रीडर जो होता है, जो रीड कर रहा है हमारे एसे को, वो अग्री करें। हमने ऐसे ऐसे पॉइंट्स उसमें लिखे हैं जो उसको अग्री करने पर मजबूर कर दें, ठीक है। मतलब एक तरह से हम बता रहे हैं कि अपने पॉइंट ऑफ व्यू को हमने ऐसे दिया है कि जो भी वो रीडर होगा वो समझेगा उसको, परसुएसिव और आर्ग्यूमेंटेटिव एसे को, ठीक है। उसको हम कहते हैं परसुएसिव और आर्ग्यूमेंटेटिव एसे। मतलब कि हमने कुछ ऐसे ऐसे पॉइंट्स उसमें लिखे हैं जो हमारे आंसर को, हमारे पॉइंट ऑफ व्यू को सपोर्ट करते हैं, ठीक है। जैसे मैंने अगर बोला कि अर्थ अगर रिवॉल्व करता है, अगर अर्थ, अ, अ, अगर मैंने उससे बोला कि सन क्या होता है, ईस्ट से उगता है, ठीक है, ईस्ट की तरफ से वो उगता है सूरज। तो यहाँ पे हमने क्या किया, हमने ऐसा पॉइंट दिया है जो कि सबको मानना ही पड़ेगा, है ना। तो ऐसे हम आर्ग्यूमेंटेटिव ऐसे कहते हैं जहाँ पे हम कुछ ऐसे पॉइंट्स देते हैं जिससे जो रीडर है, जो रीड करेगा हमारा ऐसे, वो पूरी तरह से अग्री करेगा, ठीक है। उसको बोलते हैं हम परसुएसिव और आर्ग्यूमेंटेटिव एसे। अब यहाँ पे कंपैरिजन एसे, ये जो सेकेंड एसे है वो क्या है, कंपैरिजन एसे। अभी कंपैरिजन एसे क्या होता है, जब हम जो दो चीज़ों को कंपेयर करते हैं, कंपेयर मतलब तुलना करना, जब हम दो चीज़ों को तुलना करते हैं, चाहे उसकी सिमिलैरिटीज़, मतलब कोई चीज़ अगर वो सेम है, किसी चीज़ में डिफरेंस हो रहा है, तो ऐसे जब चीज़ों को हम डिफ्रेंशिएट करते हैं या फिर दो चीज़ों में सिमिलैरिटी दिखाते हैं, कंपेयर करते हैं। जैसे मैंने दो बच्चों का एग्जाम्पल लिया, एक बहुत लंबा है, एक बहुत छोटा है, तो छोटे वाले को बोला कि तुम उसके कंपैरेटिवली क्या हो, छोटे हो, कंपेयर करें। किसी कोई बच्चा है क्लास में बहुत ज़्यादा अच्छा कर रहा है, कोई बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, तो क्या बोल रहे हैं, कंपेयर करें दोनों के बीच में, तो दोनों की क्वालिटी में डिफरेंस है। तो कंपैरिजन जहाँ होता है वो कंपैरिजन एसेस कहलाएंगे, ठीक है। अब डिस्क्रिप्टिव एसे क्या है, जैसे आपने किसी भी सब्जेक्ट को चूज़ कर लिया, सपोज़ आपने आ, किसी प्लेस को, एनिमल को, या फिर किसी भी मेमोरी, कुछ भी हो जाए, तो जब हम फील करते हैं उसके बारे में जो डिस्क्रिप्शन देते हैं, ठीक है, हमारे सेंसरी नेचर से हो या फिर जो टेस्ट, स्मेल, फील जो भी हो, ठीक है, जो ऑथर ने खुद एक्सपीरियंस किया है, ठीक है। सपोज़ मैंने बोला कि मैं आ, आ, किसी मेमोरी पे, सपोज़ मेरी एक आ, अच्छा मैं लिखना चाहती हूँ कि how I have spent my days in a village, एक विलेज में मैंने कैसे अपने डेज़ को स्पेंड किया। तो ये जो मेरी मेमोरी है वहाँ की, वो मैंने क्या फील किया है वहाँ पे, क्या स्मेल किया, क्या सुना, क्या टेस्ट किया, ये सब चीज़ जो मैंने खुद ही एक्सपीरियंस किया है। तो वह जो खुद एक्सपीरियंस कर जो हम डिस्क्रिप्शन देते हैं वो ट्रूली होते हैं, ठीक है। तो उसको क्या कहेंगे हम, डिस्क्रिप्टिव एसेस में लिखते हैं, ठीक है। अभी नैरेटिव ऐसे क्या है? सो नैरेटिव ऐसे होता है एक स्टोरी पॉइंट ऑफ व्यू से, जहाँ पे हमने स्टोरीज़ बनाई है, कुछ आइडियाज़ लिया है, लेसन्स लिए हैं, ठीक है। जब हम नैरेटिव मतलब हुआ कि थर्ड पर्सन के व्यू से, ठीक है, मैंने वहाँ पे सेंसरी डिटेल्स लिखा है, इमोशनल लैंग्वेजेस लिखा है। जब हम स्टोरीज सुनते हैं तो वो क्या होता है, नैरेटिव एसेज में आते हैं। जब स्टोरीज जो होते हैं वो हमेशा क्या होते हैं, नैरेटिव किया मतलब नैरेट किया जाता है, मतलब किसी और पर्सन ने किसी और के पॉइंट ऑफ व्यू से लिखा हुआ कुछ भी नैरेट किया, बस मतलब सुनाया उसको अच्छे से, तो उसको क्या होता है ना, उससे पर्सनल जो नेचर होता है वो बहुत सारे नैरेटिव एसेज में हमें दिखता है, ठीक है। तो बेसिकली हम कह सकते हैं narrative essays usually reflects something of a personal nature. So many times it becomes a personal narrative essay. Personal narrative essay मतलब कि पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करना, ठीक है। तो पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर कर रहे हैं, उसको नरेट कर रहे हैं, ठीक है, एक स्टोरी फॉर्म में, तब उसको क्या बोलेंगे हम, नैरेटिव एसेज कहेंगे, ठीक है। लेकिन आपको इतने टफ नहीं पूछे जाएंगे बच्चों, ये नहीं पूछे जाएंगे कितने टाइप्स के एसेज होते हैं और उसको एक्सप्लेन करना है, ऐसा कुछ नहीं पूछा जाएगा, लेकिन आपको आना चाहिए ये सारे एसेज होते क्या हैं। तो वैसे ही हमने आपके प्रीवियस क्वेश्चन पेपर से दो क्वेश्चंस आज डिस्कस करने जा रहे हैं फिर से इस वीडियो में, उसको हम आगे बढ़ाते हैं। और हमारा पिछले साल का जो क्वेश्चन का टॉपिक था वो था टीचर्स डे और योर विलेज, ठीक है। तो टीचर्स डे, टीचर्स डे क्या है, एक ऐसा एक्सपीरियंस है आपका जो आप खुद ही इंजॉय करते हो, एक ऐसा इवेंट है जहाँ पे आप खुद ही इंजॉय करते हो इस डे को, है ना। तो ऐसे डे के लिए आप क्या करोगे, आपने जो जो एक्सपीरियंस किया है, जो आपका पर्सनल एक्सपीरियंस है टीचर्स डे को लेकर के, ठीक है, आप अपने टीचर्स के लिए क्या करते हो और कोई मैसेज जो आप अपने टीचर्स डे पे देते हो टीचर्स को, क्या फंक्शन आप अरेंज करते हो, क्या क्या करते हैं हम और ये क्यों मनाया जाता है। The most important thing is that क्या ये टीचर्स डे मनाया क्यों जाता है, ठीक है। तो इन सारे टॉपिक्स पे जब हम लिखते हैं तो हम अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करते हैं, ठीक है। तो चलिए आज हम आगे बढ़ते हैं हमारे टॉपिक के डिस्क्रिप्शन के साथ। टीचर्स डे पे मैंने क्या लिख रखा है। Teachers Day. On 5th September, Teachers' Day is celebrated every year on the birth anniversary of great person Dr. S. Radhakrishnan. It means Dr. Sarvepalli Radhakrishnan. तो पहले मैंने डिस्क्रिप्शन दिया। सबसे पहले क्या बोला मैंने, सबसे पहले तो हम कब मनाते हैं टीचर्स डे, फिफ्थ सितंबर को मनाते हैं, तो हमने लिख दिया, ठीक है। फिर हमने लिखा कि क्यों मनाया जाता है। तो सबसे पहले आप जब भी किसी टॉपिक पे लिख रहे हो तो क्यों, कब, कहाँ, ये क्यों होता है, क्यों मनाते हैं, कब मनाते हैं और कहाँ मनाते हैं, ठीक है। तो ये हर स्कूल में मनाया जाता है, है ना। तो यहाँ पे बताया हमने कि ये फिफ्थ सितंबर को मनाया जाता है एवरी ईयर। और क्यों मनाया जाता है? For the birth anniversary of doctor Radha Sarvepalli Radhakrishnan. मतलब कि डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के बर्थ डेट के ओकेजन पे हम क्या मनाते हैं? टीचर्स डे मनाते हैं। It is a great occasion for celebrating and enjoying the relationship between teachers and students. मतलब इसको बोला गया एक बहुत ही बड़ा ओकेजन है ये, जो सेलिब्रेट किया जाता है। क्यों सेलिब्रेट किया जाता है? ये टीचर्स और स्टूडेंट्स के बीच के रिलेशनशिप को बताता है कि हमारे टीचर्स के बीच हमारा रिलेशन कैसा है या हमारे स्टूडेंट्स के बीच हमारा रिलेशन कैसा है। तो एक्चुअली एक ऐसा ओकेजन है जिसमें हम सभी टीचर्स एंड स्टूडेंट्स एक साथ आके इस दिन को सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है। Nowadays, it is celebrated with big enthusiasm and joy in the schools, colleges by both teachers and students. Here it is written sad, but here it should be and. Okay बच्चों, इसको आप एंड करोगे। ओके, तो यहाँ बोला गया है कि आप आज के दिनों में क्या होता है, बहुत ज़्यादा खुशहाली के साथ और इन्जॉय के साथ और पूरे इंथुजियाज़म के साथ सारे स्कूल्स में, कॉलेजेस में, बोथ जितने भी टीचर्स होते हैं, जितने भी स्टूडेंट्स होते हैं, बहुत ही खुशी से इस दिन को मनाते हैं और बहुत ही ज़्यादा इंजॉय करते हैं। तो देखिए यहाँ पे कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं लिख रखा है मैंने, है ना। ये वही चीज़ें जो आपको पता है, बस इसको आपको एक फॉर्म करना है सेंटेंस में। जैसे आप इसको फॉर्म करना सीख जाते हो तो ये आपके लिए बहुत ईजी हो जाता है, है ना। टीचर्स डे कब मनाया जाता है? फिफ्थ सितंबर को। क्यों मनाया जाता है? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के बर्थ डेट के ओकेजन पर मनाते हैं हम लोग। और इस दिन हम क्या करते हैं? इस दिन आप क्या करते हो, क्या इंजॉय करते हो अपने टीचर्स के साथ, बहुत खुशी होती है। बच्चों जब भी आप एसेज लिखते हो ना, इसको इनफॉर्मल वे में हम नहीं लिख लिख सकते, क्योंकि ये क्या है, एक तरह से आप एक ऐसे लिख रहे हो जो कि आपके रीडर के पास जाएगा, वो आपके एग्जामिनर के पास जाएगा। तो आप इसको ट्राई करो कि इसको फॉर्मल वे में लिखें। मतलब इन आ, हम अपने दोस्त के साथ जाते हैं, ये आ, कुछ भी करते हो आप, ठीक है, तो इसको एक फॉर्मल वे की तरह रिप्रेजेंट करो, ठीक है। आप अपने पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करो, लेकिन उसको फॉर्मल वे में होना चाहिए। आप कुछ भी नहीं लिख सकते इसमें, है ना। जैसे मैंने बताया, नैरेटिव वे में लिख सकते हो, डिस्क्रिप्टिव वे में लिख सकते हो, परसुएसिव वे में लिख सकते हो, है ना, लेकिन इसको बहुत ही फॉर्मल वे में लिखना चाहिए आपको। तो अभी हम क्या करते हैं, now days it is celebrated, इसको इन दिनों बहुत ही खुशहाली के साथ मनाया जाता है, जिसको कॉलेजेस में, स्कूल्स में और जितने भी इंस्टीट्यूशन है, हर जगह टीचर और स्टूडेंट्स मनाते हैं मिलकर इसको। इसमें क्या होते हैं, students give gifts to the teachers. Students क्या करते हैं, इसमें गिफ्ट्स देते हैं टीचर्स को, ठीक है, जो भी उनका इच्छा हो वो क्या देते हैं, गिफ्ट्स देते हैं। क्यों? अपना ग्रैटिट्यूड शो करते हैं, अपना लव शो करते हैं अपने टीचर्स के towards, and show their gratitude to their teachers. As I have told you, जैसे कि मैंने बोला, अपना ग्रैटिट्यूड शो करते हैं अपने टीचर्स के टूवर्ड्स, अपना लव, कितना प्यार है टीचर के लिए वो शो करते हैं, उनको रेस्पेक्ट देते हैं।
The students organize dance and singing program for the teachers and the teachers enjoy enjoy a lot. तो यहाँ पे बताया गया है कि इस दिन बच्चे बहुत ही ज़्यादा खुशी में रहते हैं और बहुत ही कुछ करना चाहते हैं अपने टीचर्स के लिए। तो क्या करते हैं वो? वो डांस ऑर्गेनाइज करते हैं, सिंगिंग प्रोग्राम रखते हैं अपने टीचर्स के लिए और टीचर्स बहुत ही ज़्यादा इंजॉय करते हैं बच्चों के साथ इस दिन को। हमने इसको छोटा ही लिखा है बच्चों, क्यों लिखा है हमने छोटा? इसको ज़्यादा पैराग्राफ्स मैंने इसमें नहीं ऐड किए क्योंकि आपके जो क्वेश्चंस आते हैं उसमें दिया रहता है सिक्सटी टू एटी वर्ड्स में ही आपको आंसर्स देने होते हैं। सिक्सटी टू एटी वर्ड्स में आपको एक ऐसे लिखना होता है, ठीक है। तो आपने, आपको अपने हैंड राइटिंग को, अपने लिखने के वे को इतना अच्छा करना है, इतना अच्छा करना है कि आप शॉर्ट से शॉर्ट में, कंसाइज वे में ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट्स को लिख सको। बहुत ज़्यादा पॉइंट्स इसमें हमने नहीं लिखा है, लेकिन जितना भी लिखा है वो परफेक्ट है, है ना। तो जब भी आप लिखा करो, क्योंकि आप लोग को यहाँ पे सिक्सटी टू एटी वर्ड्स में ही आंसर देने होते हैं, तो बहुत ही लिमिटेड वर्ड्स है और उसमें आपको बहुत कुछ लिखना है। तो इसके लिए आप क्या करोगे, आप प्रैक्टिस करोगे, बार बार प्रैक्टिस करोगे कि हमने ज़्यादा से ज़्यादा कंसाइज वे में बहुत ज़्यादा पॉइंट समझाने की कोशिश की है या नहीं, ठीक है। And it is really going to help you बच्चों, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं, हमारा नेक्स्ट टॉपिक है आर विलेज। तो हम विलेज के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पे हमारा विलेज, विलेज जो आप खुद से एक्सपीरियंस जो किए हो वो लिख सकते हो, ठीक है। चाहे वो अच्छी बातें हों, चाहे वो बुरी बातें हो जो आपने पसंद नहीं किया वहाँ जाके विलेज में, और जो आपको बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है, अट्रैक्ट करती है विलेज की तरफ, वो आप अपना डिस्कस करते हो यहाँ पे। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं आर विलेज के साथ। Life in our village is peaceful but not pleasant. क्यों? पीसफुल तो है, बहुत शांति है, लेकिन प्लेजेंट नहीं है। Our village has no roads and electricity. It has no hospital and dispensary. Our village has has the pleasure of nature. यहाँ बताया जा रहा है कि अपना एक्सपीरियंस है, अगर आपके विलेज में सब कुछ है तो आप लिखो अपने अकॉर्डिंग, अपना एक्सपीरियंस शेयर करो एसेज में, लेकिन इसको लिखने का जो तरीका है उसको सही करना है बस। सो आर विलेज, हमारे विलेज में क्या है, रोड्स नहीं है प्रॉपर, इलेक्ट्रिसिटी नहीं आती है प्रॉपरली, हॉस्पिटल नहीं है वहाँ पे, डिस्पेंसरी नहीं है, मतलब कुछ प्रॉब्लम हो तो बहुत दिक्कत हो जाती है। लेकिन जो विलेज का नेचर है, मतलब वहाँ का जो इन्वायरमेंट है वो बहुत ही अच्छा है। They are green fields looking like beautiful garden, मतलब वहाँ पे बहुत सारे ग्रीन फील्ड्स हैं जो बिल्कुल गार्डन की तरह लगते हैं, ठीक है। They are fresh air and water, fresh air हमें मिलता है वहाँ पे और वाटर भी। It is free from pollution. अब विलेज एक ऐसा प्लेस है जहाँ पे कोई पोल्यूशन जैसी चीज़ें नहीं है, क्योंकि वहाँ पे ज़्यादा कार नहीं है, ज़्यादा व्हीकल नहीं है, ठीक है, जिससे कि बहुत ज़्यादा पोल्यूटेंट जो मटेरियल है वो बाहर एमिट होंगे, बाहर निकलेंगे। It is free from pollution, it is free from din and bustle of town's life. Town के लाइफ में जितनी भीड़ भाड़ ये सब है, कुछ भी नहीं है ऐसा।
We get pure milk and food अब यहाँ पे हमें क्या मिलता है? प्योर मिल्क मिलता है, प्योर फ़ूड मिलता है, जिससे हम अपने आप को हेल्दी रखते हैं। Living in a living in a village is good for health but we lack many things here तो विलेज में रहना बहुत अच्छी you know बहुत अच्छा है, लेकिन यहाँ पे बहुत कुछ चीज़ें हैं जो हमें नहीं मिल पाती हैं विलेज में। जो हमें चाहिए रियली चाहिए, वो हमें नहीं मिल पाती है विलेज में। ठीक है? We are not able to get medical help in time of need तो बहुत ज़्यादा ऐसी बहुत सारी टाइम आती है जहाँ पे क्या चाहिए पर्सन को मेडिकल हेल्प चाहिए। और जब वो वो नीड आती है तो उस समय हमें मेडिकल फैसिलिटी नहीं मिलती है। न्यूज़पेपर नहीं आता है यहाँ पे। Newspaper and magazines are not easily available here. Newspaper दुनिया में क्या चल रहा है, हमारे देश में क्या चल रहा है, हम कुछ नहीं समझ पाते क्योंकि न्यूज़पेपर और मैगजीन्स आने का कोई भी यहाँ व्यवस्था नहीं है। We have little means of transport to go easily to distant places मतलब कि हमें बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होती है जब हमें कहीं दूर जाना होता है, कहीं दूर प्लेसेस पे जाना होता है तो हमें ट्रांसपोर्ट प्रॉपर नहीं मिल पाता है वहाँ पे। We get letters from friends and relatives after a long delay क्योंकि यहाँ पे फैसिलिटी इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं होने की वजह से जो लेटर्स है हमारे फ्रेंड्स के थ्रू वो बहुत ही लेट से मिल पाता है हमें। But there is peace and tranquility here our villagers live in harmony Thus the life here is peaceful and happy but lack of many things of comfort and luxury. अब यहाँ बोला जा रहा है कि ऐसे तो बहुत कुछ है हमारे विलेज में, ठीक है, हम पीस है, हारमोनी है, बहुत ही ट्रैंक्विलिटी के साथ रहते हैं, लेकिन लेकिन इसके बावजूद हम यहाँ पे कंफर्ट फील नहीं करते हैं क्योंकि यहाँ पे बहुत कुछ चीज़ें हैं जो हमारी फैसिलिटी के हिसाब से होनी चाहिए वो नहीं है, ठीक है। लग्जीरियस लाइफ नहीं जीते हैं लेकिन बहुत ही हेल्दी लाइफ जीते हैं हम विलेज में। लेकिन हमें जब मेडिकल हेल्प चाहिए, जब डिस्पेंसरी की ज़रूरत हो, ठीक है, तो उस समय वो सारी फैसिलिटी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। जब हमें दूर कहीं जाना होता है तो वहाँ पे ट्रांसपोर्ट अवेलेबल नहीं होता है। तो बच्चों आपको ऐसी ऐसी पॉइंट्स जो आप खुद फील किए हैं, ठीक, जो आप खुद फील करते हो अपने जनरल लाइफ में, वही आपको यहाँ पे डिस्कस करना है, ठीक है। जब आप एसेज लिखते हो तो उसको फॉर्मली उसको क्या करना है, सेंटेंस में फॉर्म करना है इतने अच्छे तरीके से जिससे आप जिससे आप इसको सेंटेंस को प्रॉपर वे में इसको रिप्रेजेंट कर सको। तो इसके लिए क्या करना चाहिए आपको, इसको मैक्सिमम टू मैक्सिमम प्रैक्टिस करनी चाहिए इसके लिए। Okay, I hope you all are getting, so it's a homework for you all. जैसे कि आज हमने डिस्कस किया कि हमारे विलेज कैसा होना चाहिए, टीचर्स डे में हम क्या कर सकते हैं, तो सेम वे होली में आप क्या करते हो, होली क्यों मनाते हैं, कब मनाते हैं, ठीक है, पर्टिकुलर डेट तो नहीं है लेकिन मंथ आप मेंशन कर सकते हो। योर फ्रेंड, अपने फ्रेंड के बारे में ऐसे लिखना है, ठीक है, एक पैराग्राफ, एक पैराग्राफ लिखना है कि अपने फ्रेंड के बारे में आप क्या सोचते हो, हु इज़ योर फ्रेंड, और क्या चाहिए आपको फ्रेंड से, और क्या आप हेल्प करते हो, क्या आपके फ्रेंड जो बेस्ट फ्रेंड होते हैं क्या आपका हेल्प करते हैं, ठीक है, कहाँ सपोर्ट मिलता है, ये आपको लिख के प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। So this is it for today's video children. I'll meet you once again in the next video with the next lesson. Thank you so much.